Hey everybody, this is Brajesh here और आप देख रहे हैं CABA Infoventory। दोस्तों, CAPITAL GAIN TAXATION के ऊपर पिछले वीडियो में मैंने आपसे शेयर किया था कि अगर आप अपनी रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी सेल करते हैं तो उस पर आप Income Tax कैसे बचा सकते हैं। दोस्तों, उस वीडियो में मैंने आपसे आपकी रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी की सेल पर अगर आपको प्रॉफिट या गेन होता है और उस पर कोई Income Tax बनता है तो आप उसको कैसे बचा सकते हैं, इसके बारे में आपको बताया। अब मैं आपको बताता हूं दूसरी कैपिटल एसेट्स के बारे में, यानी कि other than residential house property, जिनकी सेल पर अगर आपको लॉन्ग टर्म CAPITAL GAIN होता है तो आप उसे कैसे बचा सकते हैं और वो भी लीगल। तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। चैनल आपने सब्सक्राइब कर ही दिया होगा। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आगे आने वाले सभी वीडियोस के अपडेट्स आपको टाइमली मिलते रहें और ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों, Income Tax के सेक्शन 54F के अंदर आप अगर कोई अपनी ऐसी प्रॉपर्टी सेल करते हैं जिस पर कि आपको लॉन्ग टर्म CAPITAL GAIN होता है और वो रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी नहीं है, तो भी आप उस पर Income Tax बचा सकते हैं। तो यदि आप एक इंडिविजुअल हैं या HUF हैं, यानी कि हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली हैं, और आप कोई एक ऐसा long term capital asset sale करते हैं जो कि रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी नहीं है, यानी कि चाहे वो स्टॉक हो या बॉन्ड्स हो या फिर म्यूचुअल फंड हो, यहां तक कि चाहे वो कमर्शियल प्रॉपर्टी हो या फिर प्लॉट हो, ये सब लॉन्ग टर्म एसेट्स इस एग्जेम्पशन के अंदर कवर होते हैं। यहां आपको एक बात ध्यान देने की है कि रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी तो सेक्शन 54 के अंदर कवर हो गई, जिसको कि मैंने पहले आपसे डिस्कस किया था। इसके अलावा जो भी कैपिटल एसेट हैं और जो रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी नहीं है वो सेक्शन 54F के अंदर कवर होती हैं। इस सेक्शन के अंदर एग्जेम्पशन क्लेम करने के लिए यह कंडीशन है कि आपके पास एक से ज्यादा रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी नहीं होनी चाहिए other than the new asset on the sale of old asset. इस सेक्शन के अंदर एग्जेम्पशन क्लेम करने के लिए जरूरी है कि आप एक नई रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी परचेस करें एक साल के अंदर from the date of the sale of stock, bonds, mutual fund, commercial property और plot, that is original asset. उसी कंडीशन में आपको इस सेक्शन के अंदर एग्जेम्पशन मिलेगा। यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रखिए कि इस सेक्शन के अंदर एग्जेम्पशन क्लेम करने के लिए आप सिर्फ रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी ही खरीद सकते हैं, प्लॉट नहीं। अगर आपने प्लॉट खरीद लिया तो इस सेक्शन के अंदर आपको एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। हां, आप न्यू रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी या तो परचेस कर सकते हैं या कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। परचेस करने के लिए आपको एक साल का समय मिलता है, यानी वन ईयर बिफोर उस ओरिजिनल एसेट को सेल करने की डेट से या फिर सेल करने की डेट से टू इयर्स के अंदर अंदर आप उस न्यू रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी को परचेस कर सकते हैं, that is after two years. तो इसका मतलब यह हुआ कि अगर आपने अपने कैपिटल एसेट को सेल करने से एक साल पहले भी अगर कोई रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी परचेस कर ली थी तो उसका भी फायदा आपको एग्जेम्पशन क्लेम करने के लिए मिल जाएगा इस सेक्शन के अंदर। या फिर आपने कोई रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी अपनी कैपिटल एसेट को सेल करने के दो साल के अंदर अंदर भी परचेस करी है तो उस पर भी आपको एग्जेम्पशन इस सेक्शन के अंदर मिल जाएगी। या फिर अपनी कैपिटल एसेट की सेल की डेट से तीन साल के अंदर अंदर आप एक नई रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं तो भी आपको एग्जेम्पशन इस सेक्शन के अंदर मिल जाएगी। एक इंपॉर्टेंट कंडीशन इस सेक्शन के अंदर मैं आपसे और शेयर करता हूं, वो ये है कि इस सेक्शन में आपको अपनी एंटायर सेल प्रोसीड या अमाउंट जितने की आपने अपनी ओरिजिनल कैपिटल एसेट सेल करी है उसको पूरा का पूरा इन्वेस्ट करना है फुल कैपिटल गेन से टैक्स एग्जेम्पशन लेने के लिए, अनलाइक सेक्शन 54 जहां पर कि आपको सिर्फ कैपिटल गेन का अमाउंट ही इन्वेस्ट करना होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने अपनी एक कैपिटल एसेट रुपीज वन करोड़ में सेल करी है और आपको उस पर 75 लाख रुपीस का कैपिटल गेन हुआ है, तो यहां पर आपको पूरा का पूरा वन करोड़ रुपी ही इन्वेस्ट करना पड़ेगा न्यू हाउस परचेज करने में या कंस्ट्रक्ट करने में, ना कि सिर्फ 75 लाख रुपीस। अब ऐसा भी हो सकता है कि आप पूरा का पूरा वन करोड़ रुपीस इन्वेस्ट ना करें और उसकी बजाय सिर्फ रुपीस 50 लाख एक नई रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करें, तो ऐसी कंडीशन में आपको कैपिटल गेन का एग्जेम्पशन भी प्रोपोर्शनेटली कम मिलेगा, यानी कि जो आपको रुपीस 75 लाख रुपीस का टोटल कैपिटल गेन हुआ है उसकी बजाय सिर्फ उसका 50% यानी रुपीस 37.5 लाख रुपीस का ही कैपिटल गेन एग्जेम्पशन आपको मिलेगा, ना कि फुल रुपीस 75 लाख का। यहां पर एक इंपॉर्टेंट बात आपको ध्यान में रखनी है कि अनलाइक रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी जहां पर मिनिमम होल्डिंग पीरियड 24 मंथ्स है for the purposes of long term capital gain, in capital assets के केस में आपका होल्डिंग पीरियड 36 मंथ्स होगा, ना कि 24 months in order to claim exemption from long term capital gain. अगर आपने जो रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी परचेज की है या कंस्ट्रक्ट की है उसे परचेज करने की डेट से या कंस्ट्रक्ट करने की डेट से आप उसे सेल कर देते हैं या ट्रांसफर कर देते हैं विद इन 3 इयर्स, तो आपको जो भी कैपिटल गेन का एग्जेम्पशन मिला था पुरानी वाली कैपिटल एसेट पर, यानी कि ओल्ड कैपिटल एसेट पर, वो पूरा का पूरा रिवर्स हो जाएगा और आपकी नॉर्मल इनकम में जोड़ दिया जाएगा। और जो भी आपके ऊपर रेट ऑफ टैक्स एप्लीकेबल है उसके हिसाब से वो आपके हाथ में पूरा का पूरा टैक्स हो जाएगा उस साल में जिस साल में आपने उस नई asset that is residential house property को सेल या ट्रांसफर कर दिया। जब तक आप अपने इस सेल प्रोसीड या कंसिडरेशन को न्यू रेजिडेंशियल हाउस को परचेस करने में या उसके कंस्ट्रक्ट करने में नहीं लगाते हैं, तब तक आपको उसको अपने कैपिटल गेन अकाउंट में रखना पड़ेगा। तो अगर आपने अनयूटिलाइज्ड अमाउंट को अपने कैपिटल गेन अकाउंट में नहीं रखा तो उस कंडीशन में भी आपको कैपिटल गेन एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा जितना अनयूटिलाइज्ड अमाउंट आपने कैपिटल गेन अकाउंट में जमा नहीं किया। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में डालकर जरूर बताइए। तो उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो में बताई गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मुझे लाइक का सिग्नल जरूर दीजिएगा। आपको लगता है ये इंफॉर्मेशन किसी और के काम आ सकती है तो आप इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। इसी तरह के वेरियस कॉम्प्लेक्स टॉपिक्स मैं सिंप्लीफाई करता हूं इस YouTube चैनल CABA Infoventory पर। तो अगर आपने अभी तक इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोस के अपडेट्स आपके पास आ सकें और हम और आप मिल सकें एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ किसी और दूसरे वीडियो में। तब तक अपनी हेल्थ का और अपनी वेल्थ का अच्छी तरह से ख्याल रखिए। Bye bye.